हेलो गुड आफ्टरनून स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने परिवार testbook में। हम हैं testbook एक नई क्रांति। बेसिकली आज जिस एक पहलू पे हमारी चर्चा होने वाली है वो आप भी जानते हैं कि राज्य के संबंध में आधारित करते हुए विभिन्न विषयों की जब बात की जाए तो उन विषयों को आधारित करते हुए हम कुछ एक महत्वपूर्ण प्रश्नों, कुछ एक महत्वपूर्ण मंतव्यों को समझेंगे और उसी कारण से हम खासा इस सेशन में जुड़े हुए हैं आप सबके साथ। तो चलिएगा, ज़्यादा विलंब तो करेंगे नहीं, खास करके एक एक बिंदुओं के बारे में एक एक पर्याय को आधारित करते हुए यहाँ से सेशन की अपनी शुरुआत करते हैं और जहाँ पर हर एक बिंदु को आधारित करते हुए, हर एक मानक को आधारित करते हुए जो परीक्षा का होता है उसके संबंध में कुछ एक विशेष प्रश्नों की चर्चा की जाएगी। तो आप लोग भी जाते हैं आपकी संकल्पना आपके पर्याय को आधारित करते हुए इस सेशन का जो एक विशेष आधार देख मिलता है, अगर उसकी बात की जाए तो उसकी शुरुआत हो चुकी है। खासा आप लोग भी इस सेशन में जुड़ जाएं ताकि रोज की तरीके से चलने वाले इस अनवरत सेशन को हम यहां से कंटिन्यू कर पाएं। इसी बिंदु, इसी पर्याय के साथ कि वाग्देवी की कृपा सदैव आपके ऊपर बरकरार है। सरस्वती महाभागे विद्या कमल लोचने विद्या रूपे विशालाक्षी विद्या देही नमोस्तुते। माँ वाग्देवी का सानिध्य इस तरीके से प्राप्त हो ताकि नित्य नई ऊंचाइयों को आप लोग अचीव करें। इसी संकल्पना के साथ इस अपने सेशन की शुरुआत करते हैं। महत्वपूर्ण कल के प्रश्नों का दोहराव करते हुए हम आज के प्रश्नों की चर्चा करेंगे। तो कल की जब बात की जाए तो कल हमने किन किन प्रश्नों को देखा था, अगर एक एक को समझने की बात करें तो खासा ध्यान रखिएगा। कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो हमने कल चर्चा किए थे, जिसमें पहला प्रश्न है कि भारतीय नागरिकों को अनुदत्त किस एक मौलिक अधिकार के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय भोजन अधिकार, निजता का अधिकार और साथ ही साथ प्रदूषण मुक्त जल और वायु का अधिकार प्रदान करती है। तो ये आप भी जानते हैं आपके अनुच्छेद इक्कीस, जहां पे जीवन जीने के लाइफ स्टाइल की जब बात की जाए तो उसकी स्वतंत्रता के परिप्रेक्ष्य में इसका नाम देखने को मिलता है। नाम की जब बात की तो कोसा सिल्क, कोसा सिल्क अपने आप में काफी महत्वपूर्ण एक रेशम कीट होता है जो एंथेरिया माइलिटा से पाया जाता है। ये किस राज्य से संबंधित है? तो कोसा सिल्क की जब बात की जाए तो आप भी जानते हैं ये छत्तीसगढ़ राज्य से संबंधित एक सिल्क की विशेषता वैरायटी होती है। नुआखाई, नुआखाई सामान्यतः एक नया फसल उत्पादित करने की दशा में एक त्यौहार होता है, एक फसल उत्सव होता है। अगर इसकी बात की जाए तो ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो आपने सदैव सुना होगा उड़ीसा में नया चावल। नया चावल जब आपके धान के उत्पादन की जब बात की जाए तो पहली फसल के परिप्रेक्ष्य में इसके स्वागत के लिए आयोजित होता है। भारत में उस पर्वतीय चोटी की बात कीजिए जो पांच बर्फ के खजानों के रूप में जानी जाती है, जिसमें सोना, चांदी, रत्न, अनाज, भगवान यह प्रमुख रूप से आपको देखने मिलते हैं। तो पांच खजानों की जब बात की जाए तो उसके रूप में कौन सी चोटी जानी जाती है? तो यह आपके कंचनजंघा, जो हिमालय श्रेणी की विश्व की सबसे तीसरी ऊंची चोटी मानी जाती है। फिरोज शाह कोटला, इनके द्वारा एक किला तेरह सौ चौवन में बनवाया गया था फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। यह किला किस नदी के किनारे स्थित है? तो फिरोज शाह कोटला के परिप्रेक्ष्य में ये जो किला है यह आपको यमुना नदी के किनारे आपको देखने को मिल जाता है। खासा अगर इस बिंदु की बात की जाए तो इसे ध्यान रखिएगा। नाम आता है कि देवगढ़ का किला।
देवगढ़, देवगढ़ नाम के स्थल की जब बात की जाए, जहां पे दशावतार मंदिर स्थित है, जो भगवान विष्णु को समर्पित करते हुए एक मंदिर होता है अपनी वास्तुकला शैली के लिए यह काफी चर्चा में जाना जाता है। अगर इसकी बात की जाए तो ये उत्तर प्रदेश, उत्तर भारत में सबसे पहली आपके किस एक मंदिर के प्रकार के रूप में जानी जाती है, तो ये ध्यान रखिएगा पंचायतन मंदिर के रूप में जाना जाता है। पंचायतन मंदिर के रूप में यह आपके देवगढ़ का दशावतार मंदिर जाना जाता है, जिसमें हमने बताया भी था कि पहली बार एक ऐसी संकल्पना होती है जिसमें शिखर नाम का विषय वस्तु आपको दिख मिलता है। सारनाथ जो अशोक स्तंभ के लिए जाना जाता है, अगर उसकी बात की जाए तो बनारस से 10 किलोमीटर दूर पर यह अवस्थित है। किन दो नदियों के संगम पर, तो आप भी जानते हैं यह आपके गंगा और वरुणा, इन दो नदियों के संगम पर इसकी अवस्थिति देखने मिलती है। गोलमेज सम्मेलन आप जानते भी हैं कि यह असफल हो गया था। उसका सी क्या था, तो उसका मुख्य मंतव्य था सांप्रदायिक नृत्य। सांप्रदायिक निर्वाचन की जब बात की जाए तो उस कारण से क्या हुआ था, गोलमेज सम्मेलन आपका विफल हो गया था। सामान्यतः अगर देखा जाए तो आप भी जानते हैं यहाँ पर दलितों को क्या कह सकते हैं, अलग से निर्वाचन की बात की गई थी और महात्मा गांधी इस सम्मेलन में आपके पहुंचे थे। एक गांधी इरविन समझौता हुआ था उस कारण से। बेसिक अगर देखा जाए तो हरिपुरा अधिवेशन 1938 में आयोजित हुआ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इक्यावन अध्यक्ष रहे, तो आप भी जानते हैं यहाँ पर जो व्यक्ति रहे वह नाम था सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस आपके 1938 में हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता किए। रालेट एक्ट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विरोध के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए तो इसका विरोध क्या था, तो यह विरोध का आधार था व्यक्तिगत स्वतंत्रता को सीमित करना। मतलब आप कह सकते हो बिना दलील बिना कानून के परिप्रेक्ष्य में क्या करना, भारतीयों को कैद करना। और इसी परिप्रेक्ष्य आपने सैफुद्दीन किचलू वगैरह का नाम सुना था, जिनको जब बंद किया गया था तो जलियांवाला बाग में लोग इसके परिप्रेक्ष्य में इकट्ठा हुए थे। नाम आता है कि किस सत्याग्रह आंदोलन के प्रत्यक्ष में गांधी जी प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लेते हैं, तो यह होता है बाइकोम सत्याग्रह, खास करके दक्षिण भारत से संबंधित था। और इसकी जब बात की जाए तो यह मंदिर प्रवेश के ऊपर आधारित एक आपका सत्याग्रह होता है। कावेरी नदी किन दो राज्यों से होकर के गुजरती है, तो कावेरी के बारे में आप भी जानते हैं दक्षिण की सबसे महत्वपूर्ण नदी होती है और ये वर्तमान में कर्नाटक और तमिलनाडु इन दो राज्यों से संबंधित होती है। कहा जाता है कि भारत में निम्नलिखित में से किस एक मुख्य न्यायाधीश ने भारतीय न्याय प्रणाली में जनहित याचिका का शुभारंभ किया, और इस परिप्रेक्ष्य में आपने सुना होगा पीएन भगवती। पीएन भगवती की जब बात की जाए तो पीएन भगवती का नाम चर्चा में आता है क्योंकि इन्होंने क्या किया था, इसकी शुरुआत करी थी। एक बिंदु आता है निम्नलिखित में से किस कांग्रेस सत्र में प्रांतीय विधानसभाओं में चुनावी सांप्रदायिकता प्रधानता के लिए राष्ट्रीय कांग्रेस, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग, इन दोनों के बीच में समझौता हुआ। तो आप भी जानते हैं यह लखनऊ का अधिवेशन था 1916 में, जहां पे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में समझौता हुआ। क्या हुआ कि जो प्रांत की विधानसभाएं होंगी उसमें मुस्लिमों के लिए अर्थात मुस्लिम लीग के लिए क्या होगा, कुछ सीटें रिजर्व रखी जाएंगी। और साथ ही साथ आप कह सकते हो केंद्रीय विधानसभा में खास करके केंद्रीय असेंबली की जब बात की जाए तो वहां पे भी इसको स्वीकारा जाएगा। तो यह आपके यहाँ पर क्या किया गया था, समझौता हुआ था।
कौन सी धर्म मान्यताएं आपके बौद्ध धर्म में नहीं मिलती हैं? तो बौद्ध धर्म की जब बात की जाए तो उसमें आपने सुना होगा कि ये लोग ईश्वर और आत्मा के अविश्वास करते हैं, मतलब ये नहीं मानते कि कोई ईश्वर नाम की संकल्पना है या फिर कोई आत्मा नाम का अस्तित्व है। कुछ लोग मानते हैं, कुछ लोग नहीं मानते हैं। बाकी अगर देखा जाए तो बौद्ध धर्म में चार आर्य सत्य हैं। चार आर्य सत्य में पहला होता है संसार दुखों से भरा है, लोगों की इच्छा के कारण दुष्ट लोग कष्ट भोगते हैं और इन्हीं इच्छाओं पे अगर विद्या प्राप्त कर लिया जाए तो हमें निर्वाण प्राप्त हो जाता है। ये तीन आर्य सत्य सबके लिए होते हैं, जबकि चौथा जो होता है वो मुख्य रूप से कुछ विशेष प्रकार के जो बौद्ध धर्म के अनुयायी होते हैं उनके लिए होता है। तो चार आर्य सत्य, और यहाँ पे देखा जाए तो चौथे में आपको बताया जाता है कि अगर आप अष्टांगिक मार्ग का अनुसरण करते हैं तो आप इनसे पूरी तरीके से मुक्त भी हो जाते हैं। तो ईश्वर और आत्मा के अविश्वास में यह क्या करते हैं, कहीं ना कहीं इस पर विश्वास नहीं रखते हैं। तुर्की शासन इल्तुतमिश की जब बात की जाए तो यह सबसे महत्वपूर्ण जाना जाता है, क्योंकि आप भी जानते हैं इसने क्या किया था, इक्ता प्रणाली की शुरुआत की थी। इक्ता प्रणाली मतलब आप कह सकते हो सीधे शब्दों में इसका जो संबंध होता है वो भू राजस्व को लेकर के होता है। इसने भू राजस्व की एक ऐसी व्यवस्था को चालू किया था जिसमें जमीन के टुकड़ों को छोटे बड़े स्वरूपों में डिवाइड किया गया था और इसी को हम लोग छोटे छोटे बड़े बड़े जो टुकड़े थे उसको इक्ता कहा जाता था, जो सैनिकों को, जमींदारों को या ऐसे बड़े बड़े लोगों को दिया जाता था कि उससे वो लोग क्या करेंगे, राजस्व वसूली की वसूली करेंगे और यहाँ पे एक सेना भी अपने आप में तैयार हो जाती है। कहा जाता है गांधी जी के मृत्यु पर शोक व्यक्त करते हुए किसने कहा कि मेरा सबसे मजबूत कर चला गया, मतलब गांधी जी ने किसकी मृत्यु पर, तो गांधी जी की जब बात की जाए तो ये बाल गंगाधर तिलक के मृत्यु पर इन्होंने कहा था कि ये मेरा सबसे मजबूत गढ़ था और ये चला गया। एक नाम होता है <clears throat> खास करके कुछ संस्था को लेकर के, और संस्थाओं की जब बात की जाए तो इनमें कौन सही हो जाते हैं। तो नाम की जब बात की जाए तो आपने सदैव सुना होगा कि यहाँ पर अगर देखा जाए तो दादा भाई नौरोजी ने क्या किया था। दादा भाई नौरोजी की जब बात की जाए तो इन भारत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे थे। एनी बेसेंट की जब बात की जाए तो उन्होंने होम रूल चालू किया था। गोपाल कृष्ण गोखले की जब बात की जाए तो सर्वेंट ऑफ इंडिया, और अरबिंदो की जब बात की जाए तो ये उग्रवादी स्वभाव छोड़ करके आध्यात्म की तरफ चले गए थे, तो ये इनका नाम हो जाता है। नाम आता है कि अहमद शाह अब्दाली के द्वारा भारत पर आक्रमण करने पर पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ, और यह संकल्पना कब से होती है, तो यह आपने सुना होगा कि यहाँ पर इसने मराठाओं के द्वारा खास करके वायसराय तैमूर शाह को लाहौर से निष्कासित किए जाने के बाद इसने बदला लिया था। खासा आप भी जानते हैं इस पहलू की जब बात की जाए तो आपके पानीपत का तीसरा युद्ध, तो अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच में यह युद्ध आपको दिख मिला था। कहा जाए तो इसको सुमेलित करना है, और सुमेलित करने की जब बात की जाए तो जैसे है मृगकटचम ये शूद्रक के द्वारा, बुद्ध चरितम बदचरित, या फिर मुद्रारक्षक विशाखदत्तम, या फिर हर्षचरित बाणभट्ट, तो ये संकल्पना किससे होती है, तो यहाँ ध्यान रखिएगा यहाँ पर बुद्ध चरित वसुमित्र के द्वारा नहीं लिखी गई है। वसुबंधु की जब बात की जाए तो इनके द्वारा यह बुद्ध चरित नहीं लिखा गया है। बाकी की जब बात की जाए तो मृगकटचम शूद्रक के द्वारा, मुद्रारक्षक विशाखदत्त के द्वारा, हर्षचरित बाणभट्ट के द्वारा ये सब लिखे गए हैं। बाकी यह सारे आपके कल के प्रश्नों के अलग-अलग उत्तर हो जाते हैं।
आज की संकल्पना की शुरुआत करेंगे, खास करके एक एक प्रश्नों के बारे में जानेंगे। लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा आपके लिए काफी महत्वपूर्ण होता है क्योंकि अभी हमारे ऑफर का महोत्सव चल रहा है और ऑफर के महोत्सव में आप कोई भी कोर्स खरीदते हैं, जैसे यूपी का सुपर पैक आप लेते हैं तो वह केवल केवल आठ सौ निन्यानवे रुपये में है, जहां पे ये कोड लगाना पड़ेगा आपको पांडे सर। तो पांडे सर नाम का जैसे कोड लगाएंगे आपको डिस्काउंट प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा यूपीएससी के जूनियर असिस्टेंट बैच को आप लेते हैं तो ये तीन सौ उनसठ रुपये में है। यहाँ पे भी आपको वही कोड सीधे लगाना है ताकि आपको क्या हो, यह सुनिश्चित डिस्काउंट प्राप्त हो जाए। साथ ही साथ यूपीएसआई और यूपी कांस्टेबल की तैयारी करते हैं तो उस दशा में पाँच सौ तीन रुपये का कोड, पुनः कोड आपको लगाना है Pandey sir. Pandey sir code लगाते ही क्या होगा, आपको सुनिश्चित डिस्काउंट प्राप्त हो जाएगा। और यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी करते हैं तो कुल दो सौ उनहत्तर रुपये का यह आपका कोर्स आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से ऑफर के इस महोत्सव का विशेषतः आप लाभ ले सकते हैं इन कोड को लगा करके, ठीक है। आगे की जब बात की जाए तो आज के प्रश्नों की श्रृंखला शुरू करते हैं। पहला प्रश्न जो आप सबके सम्मुख है उसका नाम है कि हमारे यहाँ पर एक व्यक्ति थे चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में एक यूनानी राजदूत आया था और मेगास्थनीज के रूप में इसे नाम जाना जाता है। लेकिन बात आती है कि आखिर मेगास्थनीज को किसके द्वारा भेजा गया, ठीक है। अगर यहाँ पे देखा जाए तो यूनानी राजदूत और यूनानी राजदूत के परिप्रेक्ष्य में चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य की जब बात की जाए तो यहाँ पर किसके द्वारा भेजा गया था, तो आप भी जानते हैं यह व्यक्ति था सेल्यूकस। क्या पूरा नाम था? सेल्यूकस निकोटर। अगर इसकी बात की जाए तो इसका नाम खासा आपने सुना होगा। सेल्यूकस की जब बात की जाए तो सेल्यूकस के परिप्रेक्ष्य में क्या किया गया था, खास करके इसने यहाँ पर सेल्यूकस की जब बात की जाए तो सेल्यूकस निकेटर यह इसका नाम था, सेल्यूकस प्रथम निकेटर यह इसका पूरा नाम था। और इसने क्या किया था, इसने खास करके अपने एक राजदूत जिसका नाम था, क्या नाम था, मेगास्थनीज, यूनान का रहने वाला यह व्यक्ति था और उसके माध्यम से क्या किया गया था, इसको यहां पर भेजा गया था। किसके परिप्रेक्ष्य में? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में आप भी जानते हैं इनका संबंध क्या होता है, तो ये सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति मौर्य वंश के संस्थापक के रूप में माने जाते हैं। इन्होंने इसकी स्थापना कैसे करी थी तो आप भी जानते हैं, यह प्रमुख रूप से इनके एक गुरु हुआ करते थे जिनका नाम था चाणक्य। चाणक्य की जब बात की जाए तो इनको हम लोग क्या कहते हैं, विष्णुगुप्त भी कहते हैं, विष्णुगुप्त। और विष्णुगुप्त को ही हम लोग क्या कहते हैं, कौटिल्य के रूप में भी जानते हैं। तो कौटिल्य, विष्णुगुप्त, चाणक्य यह इनके गुरु हुआ करते थे। और परिपेक्ष्य की जब बात की जाए तो उन्होंने एक पुस्तक लिखी है अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र की जब बात की जाए तो यह पुस्तक अपने आप में काफी महत्वपूर्ण होती है क्योंकि यह राजनीति व्यवस्था से संबंधित एक आपकी विशेष पुस्तक होती है कि किस तरीके से राजा, किस तरीके से राजधानी, इन सब की जब बात की जाए तो यह पूरी जानकारी यहाँ पे आपको प्राप्त होती है। तो चंद्रगुप्त मौर्य की जब बात की जाए तो चंद्रगुप्त मौर्य के परिप्रेक्ष्य में इसका नाम हमें देखने को मिल जाता है। खास करके जो सेल्यूकस का क्या था, एक कह सकते हो कि सेनापति के रूप में जाना जाता है, ठीक है। सेनापति की जब बात की जाए तो इसके रूप में इसका नाम देखने को मिल जाता है।
क्लियर। सेनापति सेल्यूकस, सेल्यूकस की जब बात की जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। आगे की जब बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा। अच्छा, मेगास्थनीज के बारे में एक चीज और ध्यान रखिएगा, इसके द्वारा एक पुस्तक लिखी गई है जिसका नाम है इंडिका, ठीक है। मेगास्थनीज की जब बात की जाए तो मेगास्थनीज के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई है जिसको नाम दिया जाता है इंडिका। इंडिका की जब बात की जाए तो यहाँ पर कुछ चीजों को बताया गया है कि भारत की उस समय की भौगोलिक अवस्थिति क्या थी, भारत में उस समय संस्कृति कैसे हुआ करता था और भारत की उस समय की राजनीतिक व्यवस्था क्या थी, राजा महाराजा का पूरा एक आधार क्या था, उन सारे विषय बिंदु के बारे में यहाँ पूरी बात बताई गई है। इवन आप कह सकते हो कि उस टाइम पे राजा के समय पे यहाँ का सामाजिक कल्चर क्या था, यहाँ की जो सोसाइटी थी वह कैसे आपकी रहती थी, तो उस चीज को भी यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। तो सीधे शब्दों में इंडिका की जब बात की जाए तो इंडिका में यह सारी चीजें आपको दर्शाई गई हैं। किसके द्वारा लिखा गया है? यह आपके मेगास्थनीज के द्वारा लिखा गया है। क्लियर। आगे की जब बात की जाए तो कहा जाता है कि निम्नलिखित में से किस एक संशोधन के अधिनियम के द्वारा संविधान में मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया। संविधान की जब बात की जाए तो आप भी जानते हैं संविधान हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण होता है और संविधान की जब बात की जाए तो इस संविधान की परंपरा में ध्यान रखिएगा हमने कई सारे संविधान संशोधन किए हैं। अब उन्हीं संविधान संशोधनों की जब बात की जाए तो आखिर किस एक संविधान संशोधन के माध्यम से हमने क्या देखा है, हमारे यहाँ पर खास करके मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया। तो मौलिक कर्तव्यों की जब बात की जाती है तो इसका संदर्भ क्या होगा, और विशेषतः अगर आप लोग इस सेशन में जुड़े हैं तो इस सेशन को लाइक और साझा भी करेंगे, क्योंकि आपकी संकल्पनाओं का एक ही आधार होता है कि जब आंखों में अरमान लिया मंजिल को अपना मान लिया, जब आंखों में अरमान लिया मंजिल को अपना मान लिया, अब हार क्या अब जीत क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। अब हमने ठान रखा है पूरी तरीके से कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। पर्याय की जब बात करें तो यहाँ पर किस एक संशोधन अधिनियम ने भारत में मौलिक कर्तव्यों को यहाँ पे आपका शामिल किया। मौलिक कर्तव्यों की जब बात की जाए तो इसके बारे में आपने सुना होगा, यह संबंधित होता है हमारे यहाँ पर बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से। बयालीसवां संविधान संशोधन की जब बात की जाए तो ये कब आपका ऐड किया गया था, तो ये खासा ध्यान रखिएगा 1976 में इसको ऐड किया गया था। कब? 1976 की जब बात की जाए तो 1976 में इसको ऐड किया गया था, क्योंकि आप भी जानते हैं इस टाइम पे हमारे यहाँ पर आपातकाल की अवस्थिति थी और इसी आपातकाल की अवस्थिति की जब बात की जाए तो उसी टाइम पे यह मौलिक कर्तव्य आपके जोड़े गए थे। खास आपने एक नाम सुना होगा जिनको हम नाम देते हैं स्वर्ण सिंह समिति। तो स्वर्ण सिंह समिति की जब बात की जाए तो इन्हीं के सिफारिश के आधार पे यह हमने ऐड किया था। एक्चुअली जो हमारा मूल संविधान है, मूल संविधान में आपने सुना होगा कि हमने मौलिक कर्तव्य नहीं मौलिक अधिकार दिए थे। मौलिक अधिकार हमारे लोगों को प्राप्त है, लेकिन हमारे यहाँ पर मौलिक कर्तव्य, लोगों के क्या कर्तव्य है वह इसमें शामिल नहीं था। तो यह आप कह सकते हो कि स्वर्ण सिंह समिति ने इसको सुझाव दिया था और इसी परिप्रेक्ष्य में बयालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत आपने सुना होगा जब हम बात करते हैं संविधान का अनुच्छेद इक्यावन का, संविधान के इक्यावन क की जब बात की जाए तो इसमें इसको ऐड किया गया था, ठीक है। संविधान के इक्यावन का की जब बात की जाए तो उसमें इसको ऐड किया गया था। बेसिक अगर देखा जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में आप भी जानते हैं कि कुल मिला के दस मूल कर्तव्य आपके देखने मिलते हैं। हालांकि बाद में एक और जोड़ा गया था और वह जो जोड़ा गया था वो खास करके आपने सुना होगा छियासीवें संविधान संशोधन। छियासीवां संविधान संशोधन खास करके 2002 में आपको देखने मिलता है। और इसके अनुसार हमने क्या बोला, हमने ये बोला कि हमारे यहाँ पर खास करके जो 6 से 14 वर्ष के बच्चे होंगे उनको क्या किया जाए, उनको शिक्षा का अवसर प्रदान किया जाए। तो शिक्षा का अवसर भी देने के लिए 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए यह हमने आधार रखे, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। हमारे यहाँ पर मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य की जब बात की जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से आपको देखने मिलता है। कहाँ पे ऐड है, तो संविधान की जब बात की जाए तो संविधान के भाग 4 का में, संविधान का जो भाग 4 का है उसमें इसको ऐड किया गया है। तो संविधान के भाग 4 का से इसकी संकल्पना आपको दिख मिलती है। और परिपेक्ष की जब बात की जाए तो आप कह सकते हो कि अनुच्छेद 51 का में इसको ऐड किया गया है। और नाम की जब बात की जाए तो स्वर्ण सिंह समिति भी नाम ध्यान रखिएगा, 1976 में इसको ऐड किया गया है। 1976 के परिप्रेक्ष्य में 42वें संविधान को आपने कई बार सुना भी होगा। इसकी जब बात की जाती है तो इसको हम एक और नाम देते हैं, खास करके जिसको हम मिनी संविधान संशोधन के रूप में भी जानते हैं। कह सकते हो कि लघु संविधान संशोधन जो माना जाता है, क्योंकि इसमें कई सारी चीजें अलग-अलग तरीके से परिवर्तित की गई थी। तो लघु संविधान संशोधन की जब बात की जाए तो लघु संविधान संशोधन यह प्रमुख रूप से आपको देखने को मिल जाता है। बयालीसवां संविधान संशोधन, बयालीसवें संविधान संशोधन की जब बात की जाए तो इसको हम क्या बोलते हैं, अपने यहाँ पे खास करके लघु संविधान संशोधन के रूप में भी जानते हैं। क्या कहते हैं, संशोधन के रूप में भी जानते हैं, ठीक है। तो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की जब बात की जाए तो ये हमारे यहाँ पर खास करके इसे बयालीसवें संविधान संशोधन को बोला जाता है। चलिए आगे की जब बात की जाए तो कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य ऐसा है जो दही हांडी को एक खेल के रूप में आयोजित करता है और कहीं ना कहीं एक तरीके से इसको मान्यता भी देता है। दही हांडी की जब बात की जाए तो ये राज्य सरकार के द्वारा आयोजित भी किया जाता है और इवन आप कह सकते हो कि इसको यह बढ़ावा भी देता है। यह कौन सा राज्य आपको देखने को मिलता है, कौन सा एक ऐसा राज्य है जो क्या करता है, दही हांडी जैसे व्यवस्था को आगे आपका कंटिन्यू करता है। दही हांडी, दही हांडी के बारे में अगर देखा जाए तो इसके बारे में आपने सदैव सुना होगा। ये हमारे यहाँ पर महाराष्ट्र राज्य की जब बात की जाए तो महाराष्ट्र राज्य में इसका आयोजन किया जाता है। ये एक तरीके से कह सकते हो साहसिक खेल होता है। क्या होता है, साहसिक खेल होता है। साहसिक खेल का मतलब एक तरीके से कह सकते हो, क्योंकि आप भी जानते हैं इसमें कई सारे लोग क्या करते हैं, एक पिरामिड बनाते हैं और ऊंचाई पर लटके हुए एक मटके को तोड़ते हैं। खासा अगर देखा जाए तो यहाँ पे भगवान कृष्ण के स्तर को दर्शाया जाता है कि किस तरीके से भगवान कृष्ण बाल्यकाल में क्या करते थे। आपके आ, कह सकते हो कि भगवान कृष्ण का जो युवा अवस्था का समय काल हुआ करता था तो उस दौरान वो कैसे लोगों के घरे में रखे हुए जो दही और मक्खन होते थे उसको चुरा करके खाते थे, तो उसका संदर्भ यहाँ पे आपको देख मिलता है। महाराष्ट्र सरकार ने इसको साहसिक खेल के रूप में मान्यता इस कारण से दिया क्योंकि यहाँ पे बड़े स्तर पे इसको आयोजित किया जाता था।
लेकिन एक संकल्पना होती थी कि कई बार पिरामिड टूटने के कारण लोगों को चोट लग जाती थी, तो चोट लग गई तो उस कारण से यहाँ पे कहा गया कि भैया ये लोग मानेंगे तो है नहीं, तो उस कंडीशन में ये लोग खेल खेले, हम इसको क्या करते हैं, हम इसका सुरक्षित रूप से आयोजन करेंगे, यह आपका आधार देख मिलता है। तो सुरक्षित आयोजन को लेकर के इसका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। तो कृष्ण के युवावस्था को दर्शाते हुए इसका नाम किसके रूप में, दही हांडी के रूप में महाराष्ट्र से संबंधित होता है। हालांकि अगर देखा जाए तो एक त्योहार और ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ पर आपने नाम सुना होगा जल्लीकट्टू के बारे में। जल्लीकट्टू ये भी काफी महत्वपूर्ण त्योहार होता है और ये अपने आप में एक तरीके से कह सकते हो कि साहसिक तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन जानवरों के ऊपर आधारित करते हुए तमिलनाडु जैसे राज्य में इसका आयोजन किया जाता है, जिसमें आपने देखा होगा कि सांडों की जब बात की जाए तो सांडों को क्या किया जाता है, वश में किया जाता है। और इस परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो कब होता है, तो ये जब हमारे यहाँ पर पोंगल नाम का त्यौहार होता है। कौन सा? पोंगल नाम के त्यौहार की जब बात की जाए, जब इसका आयोजन किया जाता है तो उस टाइम पे इसका आयोजन किया जाता है। इसी परिप्रेक्ष्य में एक नाम और सुना होगा साहसिक यात्रा में ही, जिसको हम कहते हैं रथ यात्रा दौड़। रथ यात्रा दौड़ की जब बात की जाए तो ये भी हमारे यहाँ पर आयोजित किया जाता है। कहाँ पे किया जाता है, तो इसकी जब बात की जाए तो ये आपके उड़ीसा राज्य में किया जाता है। उड़ीसा राज्य की जब बात की जाए तो उड़ीसा राज्य में रथ यात्रा दौड़ किया जाता है, जिसके परिप्रेक्ष्य आपने सुना होगा कि लकड़ी के बड़े-बड़े रथ बनाए जाते हैं, जुलूस निकाला जाता है। और खास करके इसमें भगवान जगन्नाथ की जब बात की जाए, क्या भगवान जगन्नाथ की जब बात की जाए तो जगन्नाथ जी की क्या होती है, यहाँ पर सवारी निकाली जाती है। एक बड़े स्तर का जुलूस निकालते हुए भगवान जगन्नाथ की जुलूस की जब बात की जाए तो यह प्रमुख रूप से आपको देखने को मिल जाता है। तो अलग-अलग त्योहारों की जब बात की जाए तो अलग-अलग त्योहारों का नाम प्रमुख रूप से आपको देखने को मिल जाता है। अच्छा, साहसिक खेल की बात की जाए तो एक त्योहार और ध्यान रखिएगा जिसको आपने नाम सुना होगा गतका। गतका की जब बात की जाए तो ये सिख धर्म से संबंधित आपको देखने मिलता है। खास करके मुख्य रूप से आपका जो पंजाब का लोकेशन है वहां पे यह आपका आयोजित किया जाता है, जिसमें होता क्या है कि आप कह सकते हो गतका में कुछ सिख धर्म के लोगों की जब बात की जाए तो ये लोग मार्शल आर्ट से संबंधित यहाँ पर क्या करते हैं, कुछ परंपराओं का यहाँ पे प्रतिस्पर्धा में जन्म देते हैं। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। आगे की जब बात की जाए तो एक नाम आता है कि प्रधानमंत्री रोजगार योजना। अगर इसकी बात की जाए तो इसके दौरान खास करके देखा जाए तो ये कब चालू किया गया था, क्या कहा जा रहा है, प्रधानमंत्री रोजगार योजना की जब बात की जाए तो यह प्रमुख रूप से कब चालू किया गया था, यह नाम हमें देखने को मिलता है, प्रधानमंत्री रोजगार योजना। बेसिक अगर देखा जाए तो रोजगार देने के लिए चालू किया गया था, तो इसका मतलब यही होगा कि हमारे यहाँ पर खास करके जो <laughs> गांव के देहात के बेरोजगार युवा होते हैं, बेरोजगार युवाओं को क्या करना, यहाँ पे कहीं ना कहीं स्वरोजगार देना। तो स्वरोजगार देने के लिए इस पहलू को क्या किया गया, हमारे यहाँ पर चालू किया गया। रोजगार की जब बात की जाए तो रोजगार कैसे उन्हें उपलब्ध हो जाए, इसके लिए यहाँ पर इस विषय को चालू किया गया। नाम की जब बात की जाए तो इसको कब चालू किया गया था, तो इसकी जब बात की जाए तो ये चालू किया गया था आपके उन्नीस खास करके जब हम बात करते हैं उन्नीस सौ बानवे से लेकर के उन्नीस सौ सत्तानवे, तो इस परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में कौन सी योजना चली थी, तो यहाँ पे हमारी चलती थी आठवीं पंचवर्षीय योजना। आठवीं पंचवर्षीय योजना की जब बात की जाए तो आठवीं पंचवर्षीय योजना जो थी इस दौरान खास करके इस विषय को चालू किया गया था। तो उन्नीस सौ बानवे सत्तानवे की जब बात की जाए तो इस आठवीं पंचवर्षीय योजना के परिप्रेक्ष्य में इसको चालू किया गया था ताकि लोगों को क्या हो, स्वरोजगार मिले और स्वरोजगार के साथ ही साथ वो अपना क्या करें, उद्यम लगाएं, जिससे उनके अंतर्गत क्या हो, अपनी उद्यमिता बढ़ाने का एक विशेष संदर्भ प्राप्त हो। खास अगर देखा जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में नाम ध्यान रखिएगा कि जब हम आठवीं पंचवर्षीय योजना में इसको चालू करते हैं तो इसके बाद एक और संदर्भ ध्यान रखिएगा, अब इस योजना को बंद कर दिया गया है। तो आप कहेंगे इस योजना को बंद कर दिया है क्या पूरी तरीके से? नहीं, इस योजना को बंद किया गया है लेकिन इसका नाम परिवर्तित कर दिया गया है। खास करके आज की सरकार जो है इसको दो हज़ार आठ में नया नाम दे देती है और अब प्रधानमंत्री रोजगार योजना की जगह पर प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना का नाम दिया जाता है। प्रधानमंत्री रोजगार प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम, तो यह अब इसका नाम कर दिया जाता है। तो शुरुआती दिनों में जो प्रधानमंत्री रोजगार कार्यक्रम था उसका नाम अब परिवर्तित करते हुए रोजगार सृजन कार्यक्रम कर दिया गया। अब तो नाम से ही पता चल रहा है इसमें क्या होगा, सीधे शब्दों में रोजगार सृजन करना है। भाई देखो, कोई भी व्यक्ति अगर गांव लेवल पे क्या कर रहा है, रोजगार स्थापित कर रहा है, तो वो नए रोजगार को ही तो जन्म दे रहा है। और इसके मतलब से क्या होगा, सीधे शब्दों में पहली बात तो वो बेरोजगारी हुआ, उसको रोजगार मिलेगा। लेकिन मान लेते हैं कि जैसे हमने एक टेंट हाउस की दुकान खोली, ठीक है, हमने रोजगार का सृजन किया, लेकिन उस दशा में क्या होगा, हम अकेले थोड़ी ना पाइप खड़ा करके टेंट लगाएंगे। सीधी सी बात, कुछ ऐसे व्यक्ति होंगे जो लेबर के रूप में कार्य करेंगे तो उनका भी यहाँ पे रोजगार मिलेगा। कुछ ऐसे होंगे जो इलेक्ट्रीशियन होंगे जो झालर ओलर सजाते होंगे। कुछ लोग ऐसे होंगे जो सामान चढ़ाने उतारने का काम करेंगे। इन द सेंस आप कह सकते हो कि कैटरिंग के संबंध में, लाइटिंग के संदर्भ में, लेबर के कैटेगरी में तो हमारे टेंट हाउस पे कम से कम पाँच दस लोगों को नौकरी मिल जाएगी। इन द सेंस आप कह सकते हो कि यहाँ पे रोजगार तो हमने अपना चालू किया, लेकिन उसके साथ दो चार लोगों को और भी रोजगार मिला, तो इस कारण से रोजगार सृजन का यहाँ पे नाम दिया जाएगा। ठीक है, तो बेरोजगार युवाओं को यहाँ पर खास करके अवसर देना इसका पर्याय था। और इसके अंतर्गत खास करके कुछ नए नए जो स्टार्टअप होते हैं, आज के शब्दों में अगर हम स्टार्टअप की बात की जाए तो स्टार्टअप को शुरू करना और मुख्य रूप से यहाँ पर कुटीर उद्योग को जन्म देना। कुटीर उद्योग एक तरीके से कह सकते हो जैसे धनकुट्टी मशीन लगा लिया, टेंट हाउस खोल लिया या बेकरी के कोई प्रोडक्ट बनाना चालू कर दिया, इन सारी चीज़ों को हम इसमें देख पाते हैं। ठीक है, आगे की जब बात की जाए तो एक नाम आता है कि अशोक ने अपने बेटे महेंद्र और बिटिया संघमित्रा को क्या किया, धम्म के सिद्धांत को बढ़ाने के लिए डैश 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 एक मिशन के लिए भेजा था। अगर हम बात करें तो अशोक भैया के बारे में तो आप भी जानते हैं, बहुत चालाक व्यक्ति थे, आप भी जानते हैं बहुत लड़ाई कड़ाई किए थे और बाद में क्या किए, खुद बौद्ध धर्म अपना लिए। इन्होंने कहा ना ना ना, लड़ाई धर्म बहुत बेकार चीज है, आप लोग एकदम धर्म का पालन करिए, बुद्धम शरणम गच्छामि।
तो यहाँ पे अशोक भैया की जब बात की जाए तो इनका एक लड़का रहा जेकर नाम था महेंद्र, लड़की रही उसका नाम था संघमित्रा। तो इन दोनों को क्या किया था, इन दोनों को धर्म के प्रचार के लिए अलग अलग लोकेशन में भेजा था। तो अलग अलग लोकेशन की जब बात की जाए तो ये किससे समय थे, तो खासा आप भी जानते हैं ये लोकेशन होता है शिलोंग। शिलोंग की जब बात की जाए तो शिलोंग का संबंध कहाँ से होता है, तो श्रीलंका के बारे में आपने सुना होगा। श्रीलंका, श्रीलंका की जब बात की जाए तो श्रीलंका में क्या किया गया था, इनको भेजा गया था। खासा अगर देखा जाए तो आप भी जानते हैं बौद्ध धर्म के परिप्रेक्ष्य में बौद्ध धर्म की जब बात की जाए तो बौद्ध धर्म के विकास के लिए बौद्ध धर्म को लेकर के अशोक ने क्या किया था, अलग अलग लोकेशन में अलग अलग व्यक्तियों को भेजा था। महेंद्र की जब बात की जाए तो महेंद्र बाबू को आपके श्रीलंका और साथ ही साथ संघमित्रा को आपके श्रीलंका भेजा गया था। ठीक है, आगे की जब बात की जाए तो परिप्रेक्ष्य के रूप में अगर देखा जाए तो इन्होंने क्या किया था, यहाँ पे एक धर्म होता है थेरवाद बौद्ध धर्म। तो थेरवाद बौद्ध धर्म की जब बात की जाए तो इसकी यहाँ पर इन्होंने क्या किया था, स्थापना भी की थी। और इस क्षेत्र की जब बात की जाए तो इस क्षेत्र में इन्होंने क्या किया था, इसको प्रचार वगैरह भी किया था थेरवाद की जब बात की जाए। इवन आप कह सकते हो कि जो संघमित्रा थी अगर इनकी बात की जाए तो इनको खास करके आपने सुना होगा कि यहाँ पर बोधि वृक्ष आपने सुना होगा, कई बार चर्चा में भी आता है कि ये अपने साथ एक बोधि वृक्ष भी ले गई थी। कहाँ पे ले गई थी, तो श्रीलंका में एक लोकेशन होता है अनुराधापुर। अनुराधापुर की जब बात की जाए तो अनुराधापुर में इन्होंने क्या किया था, खास करके एक बोधि वृक्ष भी ले गई थी और वहां पे क्या किया था, इन्होंने लगाया भी था। बोधि वृक्ष मतलब आप कह सकते हो कि जहां पर बुद्ध ज्ञान को प्राप्त हुए थे। बुद्ध की जब बात की जाए तो बुद्ध को जो ज्ञान प्राप्त हुआ था वो संयोग से आपके बोधि वृक्ष के नीचे प्राप्त हुआ था, तो ये काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। तो इसी बोधि वृक्ष को इन्होंने क्या किया था, अनुराधापुर में ले गई थी। खासा अगर देखा जाए तो खास इस परिप्रेक्ष्य को नाम भी दिया जाता है किसके रूप में, जयाश्री। तो जयाश्री की जब बात की जाए तो जयाश्री महाबोधि के रूप में भी जाना जाता है। और सीधे शब्दों में कह सकते हो कि बुद्ध के हमारे यहाँ पर कई सारे अवशेष माने जाते हैं, तो उन अवशेषों की जब बात की जाए तो उन अवशेषों में ये बौद्ध वृक्ष जो होता है वो अपने आप में काफी महत्वपूर्ण होता है। आज आप भी जानते हैं कि जब हम श्रीलंका की बात करते हैं तो श्रीलंका में एक बड़ी जनसंख्या जो है वो बौद्ध धर्म के अनुयायी के रूप में जानी भी जाती है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। वैसे आलोक का नाम ध्यान रखिएगा। अशोक की बात की जाए तो इन्होंने सबसे महत्वपूर्ण कलिंगा युद्ध की जब बात की जाए तो कलिंगा युद्ध इनके इतिहास का सबसे बड़ा युद्ध माना जाता है। और इसकी जब बात की जाए तो आप भी जानते हैं कलिंग युद्ध की जब बात की जाए तो ये परिप्रेक्ष्य आपको मिलता है दो सौ इकसठ बासठ संवत की जब बात की जाए तो सन दो सौ इकसठ बासठ ईसा पूर्व में यह कलिंग युद्ध आपको देखने को मिल जाता है। वैसे अशोक की जब बात की जाए तो अशोक के बारे में आपने सुना होगा, इन्होंने कई सारे हमारे यहाँ पर स्तूप वगैरह भी बनवा रखे हैं। ठीक है, तो स्तूप वगैरह के निर्माण के लिए भी इनका नाम जाना जाता है। ठीक है, आगे की जब बात की जाए तो एक नाम आता है कि संगीतकार शिवमणि किस एक संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित आपको देख मिलते हैं। एक संगीतकार हैं जिनका नाम हमें शिवमणि के रूप में दिख मिलता है। और शिवमणि की जब बात की जाए तो शिवमणि का संबंध हमें प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। आज शिवमणि की जब बात की जाए तो शिवमणि को हम किस एक परिप्रेक्ष्य में देख पाते हैं। नाम होता है ड्रम, वायलिन, सहनाई या फिर आपके सरोद।
किसकी हम बात करें, खास करके संगीतकार शिवमणि। शिवमणि की जब बात की जाए तो शिवमणि का संबंध हमें प्रमुख रूप से देखने मिलता है ड्रम, वायलिन, सहलाइन या फिर सरोद। तो शिवमणि के बारे में खासा ध्यान रखिएगा, ये एक प्रसिद्ध ड्रम वादक के रूप में जाने जाते हैं। किसकी बात की जा रही है? ड्रम वादक के रूप में खास करके शिवमणि का नाम देखने मिलता है। इन्होंने एक कह सकते हो कि अपना जो एक ग्रुप होता है स्टेज शो करते हैं, तो स्टेज शो को भी एक नाम दिया है खास करके ड्रम शिवमणि। ठीक है, तो ड्रम शिवमणि की जब बात की जाए तो ड्रम शिवमणि या इनके स्टेज शो का नाम भी आपको देखने को मिल जाता है। खास करके अगर देखा जाए तो इनकी जब बात की जाए तो ड्रम, ड्रम मतलब आप कह सकते हो तबले के बारे में आप समझ चाहते हैं तबला, तो एक तबला वादक के रूप में भी इनका नाम प्रमुख रूप से देखने मिलता है। अगर इनकी बात की जाए तो इनके परिप्रेक्ष्य में नाम की जब बात की जाए तो इनका जो संबंध होता है, अगर संबंधों की बात की जाए तो इन्होंने अपना जो एक विशेष प्रदर्शन वगैरह किया है, आईपीएल वगैरह के बारे में आपने सुना होगा। आईपीएल वगैरह की जब बात की जाए तो वहां पर इन्होंने अपना प्रदर्शन वगैरह भी कर रखा है। इवन आप कह सकते हो कि आईपीएल के अलावा अगर देखा जाए तो आर रहमान वगैरह के साथ भी इनका संबंध हमें देखने मिलता है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। क्लियर। बाकी सरोद की जब बात की जाए तो सरोद में एक नाम आपको सुनने में आता है, अमजद अली खान। अमजद अली खान की जब बात की जाए तो ये बड़े प्रसिद्ध आपके सरोद वादक होते हैं अमजद अली खान। ठीक है, और यहीं पर अगर देखा जाए तो आप वायलिन के बारे में भी समझ सकते हैं। और शहनाई की जब बात की जाए, इवन अगर हम बात करते हैं तो हमारे यहाँ पर नाम आपने सुना होगा किसके बारे में, जब हम बात करते हैं किसके रूप में, बीड़ा के रूप में। तो बीड़ा का संबंध किससे आता है? बीड़ा की जब बात की जाए तो असद अली खान, असद अली खान का नाम आपके बीड़ा से संबंधित हो जाता है। नाम की ही जब बात करें तो आपने किसके बारे में सुना होगा, हमारे यहाँ पर खास करके नाम सुना होगा आपने सितार के बारे में। तो सितार की जब बात की जाए तो सितार से कौन संबंधित है, आपके पंडित रविशंकर का नाम आता है। पंडित रविशंकर जो हैं वह प्रसिद्ध एक सितार वादक के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, तो इनका नाम ध्यान रखिएगा। अलग अलग व्यक्तियों की जब बात की जाए तो अलग अलग व्यक्ति आपको देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, खास करके अगर देखा जाए तो शहनाई के परिप्रेक्ष्य में आपने बिस्मिल्लाह खान का नाम सुना होगा। बिस्मिल्लाह खान की जब बात की जाए तो बिस्मिल्लाह खान का नाम आपको याद होना चाहिए। यह एक प्रसिद्ध हमारे यहाँ पर क्या होते हैं, शहनाई वादक के रूप में जाने जाते हैं। नाम आता है कि परमवीर चक्र, ये आपके अशोक चक्र और वीर चक्र के परिप्रेक्ष्य में किस दिवस के दौरान ये दिया जाता है। हमारे यहाँ पर देखा जाए तो हमारे यहाँ पर अगर हम कुछ विशेष प्रकार के वीरता पुरस्कारों की बात करते हैं तो परमवीर चक्र, अशोक चक्र, वीर चक्र यह किस दिवस में आपके दिए जाते हैं, किस दिवस में यह पुरस्कार आपके दिए जाते हैं। तो नाम की जब बात की जाए तो सीधे शब्दों में आप कह सकते हो कि गणतंत्र दिवस, स्वतंत्रता दिवस, गांधी जयंती, भारतीय वायुसेना दिवस। तो सीधे शब्दों में आप कह सकते हो कि ये हमारे यहाँ पर क्या होते हैं, भारत के परिप्रेक्ष्य आप कह सकते हो कि ये भारत के क्या है, सर्वोच्च हमारे यहाँ पर भारत की जब बात की जाए तो ये भारत के क्या है, सर्वोच्च सैन्य सम्मान है, सैन्य सम्मान है। मतलब सैनिकाओं, सैनिकों की जब बात की जाए तो सैनिकों को ये सम्मान क्या होते हैं, समय समय पर दिए जाते हैं। मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो इसका जो आयोजन होता है वह कब होता है, तो ये गणतंत्र दिवस के अवसर पर आपको देख मिलता है। गणतंत्र दिवस की जब बात की जाए तो गणतंत्र दिवस को ये क्या होता है, खास करके आपका दिया जाता है, खासा 26 जनवरी। तो 26 जनवरी की जब बात की जाए तो 26 जनवरी को यह पुरस्कार आपका दिया जाता है। किसके द्वारा दिया जाता है, तो ये देश के राष्ट्रपति, चूंकि राष्ट्रपति तीनों सेनाओं के प्रमुख होते हैं तो उन्हीं के द्वारा यह पुरस्कार दिया जाता है। खास करके अगर देखा जाए तो एक चीज ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ पर अगर हम बात करें अशोक चक्र, तो अशोक चक्र के बारे में एक चीज ध्यान रखिएगा कि अशोक चक्र की जो संकल्पना है वो हमारे यहाँ पर सैनिकों को तो दिया ही जाता है, सैनिक को तो दिया ही जाता है, लेकिन सैनिक के अलावा अगर देखा जाए तो सामान्य नागरिक को भी दिया जाता है। और इसकी जो संकल्पना है वो एक कारण से और ध्यान रखिएगा, खास करके अगर देखा जाए तो ये हमारे यहाँ पर मरने के बाद भी दिया जाता है, ठीक है। मतलब आप कह सकते हैं कि मरणोपरांत भी इसको दिया जाता है। मरणोपरांत की जब बात की जाए तो मरणोपरांत आपका अशोक चक्र आपका दिया जाता है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। बाकी अगर देखा जाए तो खास करके जब हम परमवीर चक्र वगैरह की बात की जाती है और वीर चक्र की जब बात की जाती है तो ये भी वीरता के संबंध में अपने आप में काफी महत्वपूर्ण पुरस्कार होता है, ठीक है। सामान्य रूप से जब हम बात करते हैं तो सारे पुरस्कार क्या होते हैं, सारे पुरस्कार आपके सैनिकों के लिए आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। बाकी स्वतंत्रता दिवस तो आप भी जानते हैं, ये आजादी के परिप्रेक्ष्य में आपके पंद्रह अगस्त का दिवस होता है और पंद्रह अगस्त को हमारा देश चूंकि आजाद हुआ था तो इस कारण से हम इसको क्या करते हैं, आयोजित करते हैं। देश आजाद होने के नाते हम इस दिवस को क्या करते हैं, आयोजित करते हैं। गांधी जयंती आप भी जानते हैं, ये तो दो अक्टूबर को आपको आयोजित किया जाता है, महात्मा गांधी। और साथ ही साथ जब हम बात करते हैं किसको लेकर के, आपके आ, लाल बहादुर शास्त्री, तो लाल बहादुर शास्त्री और महात्मा गांधी इन दोनों की जन्मतिथि को हम यहाँ पर दो अक्टूबर को आयोजित करते हैं। वायुसेना दिवस के बारे में खासा ध्यान रखिएगा, ये आपके आठ अक्टूबर को आयोजित किया जाता है, ठीक है। आठ अक्टूबर की जब बात की जाए तो आठ अक्टूबर को क्या होता है, यह आपके वायुसेना दिवस आपको देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आपने सुना होगा अभी आठ अक्टूबर आपका पिछला जब बीता था तो प्रयागराज की जब बात की जाए तो प्रयागराज में क्या हुआ था, बड़े स्तर पे आपका आयोजन किया गया था। वर्तमान वायुसेना प्रमुख कौन है तो आप भी जानते हैं, आर हरि कुमार। क्या नाम है, आर हरि कुमार की जब बात की जाए तो आर हरि कुमार ये हमारे वर्तमान में वायुसेना प्रमुख भी होते हैं, ठीक है। नाम आता है कि इसके बारे में कहा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन से अलाउद्दीन खिलजी का गुलाम सेनापति था जिसने देवगिरी के परिप्रेक्ष्य रामचंद्र के विरुद्ध में अपनी सेना का नेतृत्व किया था। सीधे शब्दों में अगर देखा जाए तो कौन सा एक ऐसा व्यक्ति है, कौन सा एक ऐसा व्यक्ति है जिसने अलाउद्दीन खुजली के विरोध में, खास करके कह सकते हो अलाउद्दीन खुजली का एक गुलाम सेनापति था जिसने देवगिरी में रामचंद्र के विरुद्ध में कह सकते हो कि उसकी सेना का नेतृत्व किया था, ठीक है। अलाउद्दीन खुजली की जब बात की जाए तो अलाउद्दीन खुजली का एक विशेषतः नेता, एक सेनापति जो उसका गुलाम हुआ करता था, लेकिन इसने अलाउद्दीन खुजली के सेना का नेतृत्व किया था। परिप्रेक्ष्य में किसके? देवगिरी में रामचंद्र के विरोध में। देवगिरी के रामचंद्र की जब बात की जाए तो रामचंद्र के विरोध में। नाम किसके रूप में? तो आपने कई बार सुना होगा मलिक कफूर। मलिक कफूर की जब बात की जाए तो मलिक कफूर का नाम ध्यान रखिएगा। मलिक कफूर की जब बात की जाए तो मलिक कफूर इसमें आपके शामिल हो जाते हैं। खास अगर देखा जाए तो ये अलाउद्दीन खिलजी की एक विशेषता कह सकते हो विश्वसनीय सैन्य कमांडरों में से एक आपको देख मिलते हैं। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने देवगिरी के जो रामचंद्र थे, देवगिरी के जो रामचंद्र थे उनके खिलाफ में खास करके कह सकते हो कि अलाउद्दीन खिलजी का नेतृत्व किया था। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में आपने सुना होगा, इसको लोग क्या कहते हैं, दूसरा सिकंदर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? दूसरा सिकंदर भी कहते हैं। अपने चचा जान अर्थात जलाऊ खुजली की जब बात की जाए तो जलाऊ खुजली की हत्या करने के बाद क्या किया था, इसने यहाँ पर इस सत्ता को हासिल किया था। तो जलाउद्दीन खुजली की जब बात की जाए तो जलाउद्दीन खुजली को मार करके इसने क्या किया था, सत्ता हासिल किया था। वैसे पूर्व की जब बात की जाए तो पूर्व में ये क्या था, इससे पहले ये कड़ा का सूबेदार था। क्या था? कड़ा की जब बात की जाए तो कड़ा का सूबेदार या फिर जिसको हम एक तरीके से राज्यपाल भी कह सकते हैं, यह यहाँ पर आपका लगभग यहाँ पे पूरी तरीके से कह सकते हो शामिल था। ठीक है, तो अलाउद्दीन खिलजी की जब बात की जाए तो अलाउद्दीन खिलजी का नाम ध्यान रखिएगा। इसने जलाउद्दीन खुजली अपने चाचा को मार दिया था। हालांकि अगर देखा जाए तो जलाउद्दीन का ये दामाद भी था, ये भी माना जाता है। परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो ये साम्राज्य विस्तार में कई सारे नाम आपको मिलते हैं, जैसे गुजरात, रणथंभौर, मेवाड़, मालवा, इन सारे लोकेशन को भी अपने लोकेशन में मिला रखा था। एक नाम आपने सुना होगा आमिर खुसरो के बारे में, तो आमिर खुसरो ने इसको एक उपाधि भी दी थी, खास करके आमिर खुसरो के द्वारा इसको सुल्तान ए जहां भी बोला गया था। क्या बोला गया था? सुल्तान ए जहां की जब बात की जाए तो सुल्तान ए जहां की उपाधि खास करके आमिर खुसरो के द्वारा क्या किया गया था, इस अलाउद्दीन खिलजी को दिया गया था। ठीक है, बेसिक अगर देखा जाए तो एक नाम आता है कि 2011 की जो जनगणना है भारत के परिप्रेक्ष्य में बाल लिंगा अनुपात क्या आपको इसके परिप्रेक्ष्य देख मिलता है। नाम होता है प्रति 1000 पुरुषों पर 919 महिलाएं, प्रति 1000 पुरुषों पर 911 महिलाएं, प्रति 1000 पुरुषों पर 941 महिलाएं या फिर प्रति 1000 पुरुषों पर 814 महिलाएं। बेसिक आप भी जानते हैं किसकी हम बात करें, हम लिंगानुपात या फिर सेक्स रेशियो की बात करते हैं। अगर देखा जाए तो इसका संबंध हमें देखने को मिलता है। सीधे शब्दों में ध्यान रखिएगा, आप भी जानते हैं जनगणना। जनगणना की जब बात की जाए तो जनगणना पहली बार कब हुई थी? तो जनगणना जो हमारे यहाँ पर पहली बार हुआ था वह 1872 में हुआ था। 1872 की जब बात की जाए तो एक अधिकारी आपने सुना होगा म्याऊं, इनके शासनकाल में हुआ था। बाद में आप कह सकते हो कि हमारे यहाँ पर नियमित जनगणना काउंट की जाती है और नियमित जनगणना की जब बात की जाए तो ये कब से, यह 1881 से हमारी नियमित जनगणना हो जाती है। और ये किसके शासनकाल में, तो ये आपके लिप्पन के काल में। बाकी आप भी जानते हैं जब हमारा देश आजाद हो जाता है उसके बाद हम जनगणना काउंट करते हैं। सामान्यतः 10 साल के अंतराल के बाद क्या होता है, आपकी काउंटिंग कराई जाती है। लास्ट टाइम जो हुआ था वो 2001 में हुआ था। आने वाले समय में जो वर्तमान गणना चल रही है वो 2011 की है और आगे हमारा 2021 में क्या होगा, नई जनगणना होगी। खास करके आप भी जानते हैं ये गणना जैसी होगी, अगर उसकी बात की जाए तो उसे हम डिजिटल गणना नाम देंगे। डिजिटल गणना क्यों नाम देंगे, क्योंकि आप भी जानते हैं ये मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से किया जाएगा। और कई बार आपको बताया भी है, इसका लोगो जो है वो क्या है, प्रगणक शिक्षिका, मतलब जो मास्टरनी साहिबा लोग स्कूल में पढ़ाती हैं उन्हीं को इसमें क्या किया गया है, प्रगणक शिक्षिका को इसमें लोगो के रूप में चुना गया है। प्रगणक शिक्षिका के अलावा अगर देखा जाए तो एक चीज और ध्यान रखिएगा, खास करके जब हम बात करते हैं कि इसके रूप में जनगणना के ही परिप्रेक्ष्य में, तो जनगणना के बारे में एक चीज और ध्यान रखिएगा, हमारी सेंसस को लेकर के एक जो हमारा टैगलाइन माना जाता है वो है अवर सेंसस अवर फ्यूचर, तो इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। बाकी एक चीज ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ पर ग्यारह जुलाई, ग्यारह जुलाई को हम क्या मनाते हैं, अपने यहाँ पे जनसंख्या दिवस के रूप में भी आयोजित किया जाता है। अब देखा जाए तो यहाँ पर कितनी महिलाएं आपको देखने मिलती हैं, तो जनगणना के अनुसार अगर हम बात करें तो यहाँ पर 1000 पुरुषों पर 919 महिलाएं यह हमें देखने को मिल जाती हैं। सीधे शब्दों में ध्यान रखिएगा, हम लिंगानुपात कैसे आंकते हैं, तो 1000 पुरुष और कितनी महिलाएं, यह हम खास करके देखते हैं। तो यही हमारा सेक्स रेशियो प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है कि 1000 पुरुषों पर कितनी महिलाएं आपको देखने को मिल जाती हैं। तो सेक्स रेशियो की जब बात की जाए तो 1000 पुरुषों पे 919 महिलाएं यह हमें देखने को मिल जाती हैं। इसमें भी देखा जाए तो सबसे कम कहां से, हरियाणा में सबसे कम आपको देखने को मिल जाता है। अगर हम बात करें तो लिंगानुपात को लेकर के हरियाणा का नाम आपने सदैव सुना होगा, हरियाणा में सबसे कम लिंगानुपात होता है। तभी तो आपने देखा था पिछले संदर्भ में क्या हुआ था, आपके बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की जब बात की जाए तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना को इसे हरियाणा से ही शुरू किया गया था। ठीक है, हरियाणा की जब बात की जाए तो हरियाणा के अंतर्गत इसको शुरू किया गया था। ठीक है, हरियाणा से इसको क्या किया गया था, शुरू किया गया था। तो लिंगानुपात की जब बात की जाए तो ये 919 आपको देखने को मिलता है। कितना, 919 की जब बात की जाए तो 919 खासा ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे की जब बात की जाए तो एक संदर्भ ध्यान रखिएगा, किसके रूप में, जब हम बिंदु की बात करते हैं तो बिंदु को लेकर के नाम होता है कि भारतीय खेल प्राधिकरण के द्वारा खेल को बढ़ावा देने के लिए सर्वोच्च निकाय वर्ष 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 डैश में स्थापित किया गया। मतलब अगर देखा जाए तो खेल को लेकर के इसका पहलू हमें देखने को मिलता है। खेल को बढ़ावा देने के लिए हमारे यहाँ पर क्या एक बिंदु आपको देखने को मिलता है। खेल को बढ़ावा देने के लिए हमारे यहाँ पर एक बिंदु होता है और उस बिंदु की जब बात की जाए तो उस बिंदु को हम किस एक नाम से जानते हैं, क्या नाम दिया जाता है, तो सीधे शब्दों में ध्यान रखिएगा, इसको नाम दिया जाता है स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। नाम आपने सुना होगा, ऐसे लिखा जाता है साई। साई की जब बात की जाए तो साई हम क्या कहते हैं, स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। ये किससे संबंधित है, तो आप भी जानते हैं ये हमारे यहाँ पर जो युवा मामले, युवा मामले एवं खेल मंत्रालय है, उस खेल मंत्रालय के अंतर्गत क्या होता है, यह कार्य करता है। मंत्रालय, मंत्रालय की जब बात की जाए तो इस मंत्रालय के अंतर्गत ये क्या होता है, स्थापित किया गया है। बेसिक अगर देखा जाए तो ये अपने आप में एक स्वायत्त संगठन के रूप में जाना जाता है। इसकी स्थापना जो की गई है वह उन्नीस सौ चौरासी में किया गया है। वर्तमान में इसके मंत्री कौन है, तो आपने कई बार सुना होगा, वह है जो एक युवा मंत्री हैं, क्या नाम है उनका, अरे अनुराग ठाकुर। तो अनुराग ठाकुर की जब बात की जाए तो अनुराग ठाकुर इसके वर्तमान में मंत्री भी आपको देखने को मिल जाते हैं। तो साई की जब बात की जाए स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, तो स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया उन्नीस सौ चौरासी में आपके स्थापित की गई। खास करके इसका संदर्भ होता है कि हमारे यहाँ पर जो विशेष प्रकार के खेल के परिप्रेक्ष्य में कुछ आ, खेल का प्रबंधन करना है या खेल के कुछ बुनियादी ढांचे को डेवलप करना है, जैसे स्टेडियम वगैरह डेवलप करना है, या फिर खेल के लिए कौन-कौन सी नई गतिविधियों को संचालित करना है, जैसे आ, कोच की नियुक्ति करना, कोच के लिए प्रशिक्षण करना, वेतन वगैरह का व्यवस्था करना, या कोई बुनियादी ढांचा वगैरह डेवलप करना, तो ये सारे काम इसके माध्यम से किए जाते हैं ताकि भविष्य में होने वाले जो विभिन्न प्रकार के गेम होते हैं, चाहे वो ओलंपिक हो, राष्ट्रमंडल खेल हो, कॉमनवेल्थ की जब बात की जाए या एशियन गेम हो, तो उसमें जो हमारे खिलाड़ी वगैरह जाते हैं उनको हम तैयार कर पाएँ, तो उसके लिए यह आपका स्थापित किया गया है। कहा जाता है कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की उत्पत्ति निम्नलिखित में से किसमें हम खोज पाते हैं? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत अगर इसकी बात की जाए तो यह हम किसमें देख पाते हैं? नीति निर्देशक सिद्धांत एक्चुअली आप भी जानते हैं हमारे यहाँ पर नीति निर्देशक सिद्धांत का क्या संदर्भ है। नीति निर्देशक सिद्धांत का मंतव्य यह होता है कि राज्य स्वतंत्र है, इसके ऊपर कोई दबाव नहीं है, लेकिन राज्य को ये काम करना चाहिए। जैसे हमारे लिए नैतिक शिक्षा दी जाती है ना, क्या कहा जाता है कि हमें जानवरों को मारना नहीं चाहिए, हमें पेड़ पौधों को सुरक्षित रखना चाहिए, कहीं पे भी कोई सार्वजनिक प्रकार की संपत्ति है तो उसका नुकसान नहीं करना चाहिए, खास करके कोई सूखा पौधा वगैरह है तो उसमें पानी डाल देना चाहिए, कोई नलका खुला है तो उसे बंद कर देना चाहिए, कहीं आपकी कोई तोड़ फोड़ हो रही है तो उसे बचना चाहिए, उसे नहीं करना चाहिए, आगजनी वगैरह कहीं लगी है तो उसे बंद कर देना चाहिए। होता ना, ये नैतिक विचार हमारे होते हैं। तो ये जैसे हमारे लिए नैतिक विचार होते हैं उसी तरीके से राज्य के भी कुछ आपके मंतव्य तय किए गए हैं कि एक स्वस्थ राज्य की जो संकल्पना डेवलप की जाए वो कैसे हो कि राज्य अपने नागरिकों के लिए कुछ विशेष प्रकार की सुविधाएं लॉन्च करे, जैसे गौवंशीय जानवरों को संरक्षित करे, महिलाओं के लिए समान अधिकार दे, बच्चों का शोषण ना हो इसके ऊपर पूरा ध्यान दे, बच्चों के पढ़ाई लिखाई का पूरा प्रबंधन रहे, पंचायतों वगैरह का पूरा व्यवस्था करे, शोषित वर्ग जो होते हैं उनके अधिकारों की बात की जाए, या किसी को कोई सहायता वगैरह चाहिए तो वह सारी आपकी मुहैया कराई जाए। यही आपके सामान्यतः आप नाम सुने भी होंगे, डीपीएसपी के रूप में जाना जाता है, directive principle of state policy, राज्य की नीति निर्देशक तत्व के रूप में। तो शुरुआती दिनों की जब बात की जाए तो ये मंतव्य हमें कहाँ से सुनने में आता है, तो ये खासा ध्यान रखिएगा। पहली बार जब हम इसकी बात करते हैं तो यह हमें देख मिलता है कराची अधिवेशन से। कराची अधिवेशन की जब बात की जाए तो कराची अधिवेशन में क्या किया गया, यह आपका पारित किया गया था। कराची अधिवेशन की जब बात की जाए खास करके आपने सुना भी होगा, यह अधिवेशन 1931 में हुआ था। कब? 1931 की जब बात की जाए तो 1931 में यह कराची अधिवेशन हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा। तो वहां पर क्या किया गया था, वहां पर इस अधिवेशन में इसको पारित किया गया था। नाम की जब बात की जाए तो आप कह सकते हो कि यह तीन घटनाओं के बाद, तीन प्रमुख घटनाओं के बाद यहाँ पर आयोजित किया गया था। कौन कौन सी घटनाएं थी? पहला था महात्मा गांधी के द्वारा नमक सत्याग्रह। नमक सत्याग्रह की जब बात की जाए तो नमक सत्याग्रह के बाद इसको क्या किया गया था, कराची में आयोजित किया गया था। जब नमक सत्याग्रह के बाद गांधी जी को क्या किया गया, आप कह सकते हो कि जेल से रिहा किया गया। ठीक है, तो गांधी जी को जब जेल से रिहा किया गया उसके बाद किया गया। साथ ही साथ आप कह सकते हो कि हमारे यहाँ पर गांधी इरविन समझौते के बारे में आपने सुना होगा। गांधी इरविन समझौता, जिसके बाद क्या हुआ था, खास करके गांधी जी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन के लिए गए भी थे। तो गांधी इरविन समझौता की जब बात की जाए तो उसके परिप्रेक्ष्य में यहाँ पर क्या हो गया, आप कह सकते हो कि सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन की जब बात की जाए तो ये यहाँ पे समाप्त हो जाता है और इस परिप्रेक्ष्य में यह घटना के बाद ये आपका आयोजित होता है। और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो इसी परिप्रेक्ष्य में आपने सुना था कि जब हम बात करते हैं काकोरी अभियुक्त के रूप में, तो काकोरी अभियुक्त के रूप में आपने सुना था भगत सिंह, और भगत सिंह के अलावा उनके दो साथी, इन लोगों को क्या किया गया था, खास करके फांसी दिया गया था। तो फांसी देने के बाद ये घटना आपकी आयोजित की गई थी। तो तीन प्रमुख घटनाएं इस समय में घटी थी। नमक सत्याग्रह के बाद गांधी जी को जोड़ा गया था, आपके गांधी इरविन समझौता के बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन समाप्त हुआ और भगत सिंह और दो इनके साथियों को, खास करके अशफाक उल्लाह खान और एक रामप्रसाद बिस्मिल, इन दोनों को फांसी दिया गया था। तो इसके बाद 1931 में क्या हुआ था, ये कराची आपका जो सत्र था वह आयोजित किया गया और यहीं पे इसको पारित किया गया था। नाम की जब बात की जाए तो आप बिल्कुल सत्य करें कि इसकी जब बात की जाए तो आज हमारे संविधान में अनुच्छेद 37 से लेकर के क्या होता है इक्यावन के बीच में या आपको डीपीएसपी का आधार देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, खास करके जब हम बात करते हैं किसके बारे में, संविधान के भाग चार। तो संविधान के भाग चार की जब बात की जाए तो उसमें क्या किया गया है, इसके बारे में पूरी चर्चा की गई है, खास करके जिसको नाम दिया जाता है डीपीएसपी, डीपीएसपी या फिर directive principle of state policy. अगर इसकी बात की जाए तो इसके माध्यम से इसका नाम देखने मिलता है। ठीक है, आगे की जब बात की जाए तो एक नाम आता है किसको लेकर के, भारतीय संविधान का कौन सा एक ऐसा अनुच्छेद है जो उपाधियों के अंत के बारे में बात करता है। उपाधियों के अंत की जब बात की जाए तो उपाधियों के अंत के रूप में इसका नाम हमें देखने को मिलता है। मतलब भारत के संविधान के द्वारा अलग अलग पहलू आपके लॉन्च किए गए, लेकिन एक आपका पहलू लॉन्च किया गया जिसको हम उपाधियों के अंत के रूप में जान पाते हैं। नाम होता है अनुच्छेद 18, अनुच्छेद 20, अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 17। यह किससे संबंधित आपको देखने को मिलता है।
आज अनुच्छेदों की जब बात की जाए तो अनुच्छेदों के परिप्रेक्ष्य इसका नाम प्रमुख रूप से। तो सीधे शब्दों में ध्यान रखिएगा, अनुच्छेद सत्रह क्या है, ये अस्पृश्यता से संबंधित है। अस्पृश्यता की जब बात की जाए तो ये अस्पृश्यता से संबंधित आपका एक अनुच्छेद होता है। साथ ही साथ अनुच्छेद उन्नीस के बारे में आपने सुना होगा, ये किससे संबंधित है, तो ये एक तरीके से कह सकते हो कि हमारे यहाँ पर कोई भी व्यक्ति भाषा, भाषा के अलावा संघ, संघ के अलावा निवास, मतलब इस तरीके से आप कह सकते हो कि यहाँ पर व्यक्तिगत स्वतंत्रता की जब बात की जाए तो व्यक्तिगत स्वतंत्रता को लेकर के ये क्या कहता है, ये आपका अनुच्छेद आपका दिया गया है। तो स्वतंत्रता की जब बात की जाए तो भाषा, संघ, आंदोलन, निवास, इन सबको लेकर के इसका नाम देख मिलता है। अनुच्छेद बीस की जब बात की जाए तो ये किससे संबंधित है, तो दोष सिद्धि के लिए है कि अगर आपके पास कोई दोष सिद्धि नहीं है तो उस दशा में क्या किया जाएगा, आपके अपराधों की व्यक्तिगत स्वतंत्रता को यहाँ पर सुरक्षित रखा जाएगा। तो अपराधों की दोष सिद्धि के संबंध में यहाँ पे क्या है, व्यक्तियों को सुरक्षा रखा गया है और खास करके दोहरा दंड नहीं दिया जाएगा। इन सारे बिंदुओं के बारे में बात की गई है। खास करके यहाँ पे बचता है कौन सा, अनुच्छेद अठारह। आज अनुच्छेद अठारह की जब बात की जाए तो ये किसको दर्शाता है, ये उपाधियों के उन्मूलन को दर्शाता है। उपाधियों की जब बात की जाए तो सीधे शब्दों में कह सकते हो कि यहाँ पर कोई भी व्यक्ति विदेशी नागरिक की जब बात की जाए, मतलब भारत का जो नागरिक है वो किसी विदेशी राज्य की किसी भी प्रकार की उपाधि को नहीं स्वीकार करेगा, और अगर जो स्वीकार भी करेगा तो वह किस दशा में होगा, वह केवल आप कह सकते हो जो शैक्षिक उपाधि होती है। क्या शैक्षिक अगर देखा जाए तो शैक्षिक उपाधि को खास करके यहाँ पर स्वीकार करेगा, और शैक्षिक उपाधि को स्वीकार करने के अलावा अगर देखा जाए तो कोई विशेष उपाधि अगर हमारे यहाँ से दी जाती है तो वो राष्ट्र के परिप्रेक्ष्य राष्ट्रपति वगैरह के माध्यम से दिया जाएगा। हालांकि उसका वो दैनिक जीवन में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल ना करेगा। पुराने समय में जैसे आपने राजा, राजकुमार ऐसे कुछ नाम आपने सुने होंगे, रानी वगैरह, तो उसको यहाँ पे समाप्त करने की बात की गई थी। तो सीधे शब्दों में सब में समान भाव आए उसके लिए अनुच्छेद अट्ठारह ये आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर इसकी जब बात की जाए तो ये नाम प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। तो खास करके उपाधियों के उन्मूलन के लिए इसका नाम देखने मिलता है। सैनिक के परिप्रेक्ष्य में ध्यान रखिएगा, सैनिक टुकड़ियों को भी क्या होता है, कुछ विशेष प्रकार की उपाधि दी जाती है। तो शिक्षा के क्षेत्र में और सैनिक की उपाधियों को छोड़ करके आपकी किसी प्रकार की उपाधि यहाँ पर नहीं दी जाएगी। ठीक है, आगे की जब बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा, दूसरी पंचवर्षीय योजना की जब बात की जाए तो इसका प्रमुख लक्ष्य हमें देखने को मिलता है, और इस प्रमुख लक्ष्य की जब बात की जाए तो इस प्रमुख लक्ष्य को हमें कब प्राप्त करना था, क्या बात की जा रही है, दूसरी पंचवर्षीय योजना। आज दूसरी पंचवर्षीय योजना की जब बात की जाए तो दूसरी पंचवर्षीय योजना जो संबंधित थी वह किससे संबंधित आपको दिख मिलती है, दूसरी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ छप्पन इकसठ के मादल पे दूसरी पंचवर्षीय योजना। अगर इसकी बात की जाए तो इसका संबंध किससे था, तो खासा अगर देखा जाए तो दूसरी पंचवर्षीय योजना का जो एक आधार था वो था कि हमें क्या करना है, हमें आत्मनिर्भर करना है, स्वयं उत्पादन को लेकर के स्थिरता के साथ विकास करना है, भारी उद्योग का काम करना है, या फिर सामाजिक न्याय के बारे में बात करनी है। तो सीधे शब्दों में आपने सुना था कि इस टाइम पे हमारा एक ही मंतव्य था कि हमें बड़े उद्योग स्थापित करने हैं, क्योंकि पहली अर्थव्यवस्था का जो आधार था, पहली आपकी पंचवर्षीय योजना वो कृषि के ऊपर आधारित थी। लेकिन दूसरे संदर्भ की जब बात की जाए तो यहाँ पे भारतीय परिप्रेक्ष्य में भारी उद्योगों को स्थापित करने की बात थी। और आप भी कह सकते हैं इसी के परिप्रेक्ष्य में हमारे यहाँ पर सार्वजनिक के कई सारे क्षेत्रों का विकास भी आपको देख मिलता है। जैसे अगर हम बात करें सेल के बारे में, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की जब बात की जाए तो इसकी स्थापना, जैसे आपने एनटीपीसी के बारे में सुना होगा तो एनटीपीसी की स्थापना, साथ ही साथ अगर देखा जाए तो आपके एचएमटी की जब बात की जाए तो एचएमटी हिंदुस्तान मशीन टूल्स की जब बात की जाए तो ये कुछ विशेष प्रकार के आपके संस्थान स्थापित भी किए गए, जिनका मतलब था कि बड़े स्तर पे हमें क्या करना है, खास करके आपके उत्पादन को आगे बढ़ाना है। और जब उत्पादन को आगे बढ़ाएंगे तो सीधे क्या होगा, बड़े उद्योग स्थापित होंगे तो उसके पीछे पीछे क्या होंगे, छोटे उद्योग तो अपने आप में स्थापित हो जाएंगे। जिसमें कह सकते हो कि परिवहन की बात की गई, बिजली की बात की गई, सिंचाई की बात की गई, तो इन सारे मुद्दों को भी आपका डेवलप किया गया। और इसी परिप्रेक्ष्य आपने सुना होगा जैसे एक सबसे महत्वपूर्ण आपका भाखड़ा नांगल बांध, भाखड़ा नांगल बांध की जब बात की जाए तो ये भी इसी परिप्रेक्ष्य में आपका स्थापित किया गया था ताकि हमें सिंचाई और सिंचाई के अलावा बिजली वगैरह ये सारी चीज़ें प्राप्त हो जाएं। खासा अगर देखा जाए तो इसको मॉडल को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, इसको जो संकल्पना में दिया गया था उसको हम महालबोलिस मॉडल के रूप में भी जानते हैं। तो महालबोलिस मॉडल की जब बात की जाए तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना को हम लोग महालबोलिस मॉडल के रूप में भी जानते हैं, क्योंकि इसका यहाँ पर क्या किया गया था, इस्तेमाल भी किया गया था। अगर इसकी बात की जाए तो इसके लिए जो हमने लक्ष्य रखा था कि हमारा जो लक्ष्य विकास का होगा वह कितना होगा, तो हमने विकास का जो लक्ष्य रखा था वो रखा था साढ़े चार परसेंट, कि हम साढ़े चार परसेंट की गति से क्या करेंगे, डेवलप करेंगे। आजकल आप जीडीपी अर्थव्यवस्था के ग्रोथ को देखते हैं ना, तो उसी की बात की जा रही है। यहाँ पे लक्ष्य रखा गया था कि साढ़े चार परसेंट की दर से हम बढ़ेंगे, और ऐसा नहीं है कि हमने बहुत निगेटिव रखा, हमने चार दशमलव दो सात परसेंट की गति हासिल भी की थी, तो इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। मतलब उसके करीब करीब हमारा क्या था, यहाँ पे खास करके आधार भी देखने को मिला था। ठीक है, आगे की जब बात की जाए तो एक नाम आता है कि दिल्ली सल्तनत के निम्नलिखित में से किस व्यवस्था में बहमनी और विजयनगर साम्राज्यों का प्रभाव हमें थोड़ी बहुत देखने मिलता है। दिल्ली सल्तनत की जब बात की जाए तो दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत खास करके एक जो हमें आधार देखने मिलता है वह किस साम्राज्य के परिप्रेक्ष्य में देखने को मिलता है। दिल्ली साम्राज्य की जब बात की जाए तो दिल्ली साम्राज्य में किस एक संदर्भ को हम नाम दे पाते हैं, खास करके आपके वालिस में, चहल गानी के रूप में, बेटी कची के रूप में, या फिर आपके एकता प्रथा के रूप में, किसका नाम यहाँ पे देखने मिलता है। अगर इसकी बात की जाए तो इसका संदर्भ किससे होता है, तो खासा ध्यान रखिएगा। अगर इसकी बात की जाए तो इसका संबंध हमें देखने मिलता है दिल्ली सल्तनत में, खास करके कल हमने चर्चा भी किया था एकता के बारे में। इक्तादारी की जब बात की जाए तो इक्तादारी प्रथा की जब बात की जाए तो ये शुरुआती दिनों में कह सकते हो कि दक्कन जो लोकेशन होता है, अगर उसकी बात की जाए तो ये दक्कन लोकेशन में था। लेकिन दक्कन के बाद अगर देखा जाए तो परिपेक्ष की जब बात की जाए तो आगे बढ़ते बढ़ते क्या हो गया, यह दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत भी आपको देखने को मिल जाता है। तो खास करके आप कह सकते हो कि इसका परिप्रेक्ष्य इस नाम से देख मिलता है कि इक्तादारी प्रथा की जब बात की जाए, जहां पे हमने देखा था कि खास करके क्या होता है, जमीन के टुकड़ों को छोटे-छोटे टुकड़ों में डिवाइड कर दिया जाता है और इसी टुकड़े को एक-एक व्यक्तियों को दे दिया जाता था और इसी को हम लोग क्या कहते थे, खास करके क्या होता था, इक्तादार जो इसका देखभाल करता था, इक्तादार नाम का अधिकारी होता था, इक्तादार नाम का अधिकारी हो जाता था। और ये जमीन के जो छोटे-छोटे टुकड़े हुआ करते थे इनको हम क्या कहते थे, इक्ता के रूप में जानते थे, इक्ता। और ये किससे संबंधित थी, तो ये खासा ध्यान रखिएगा, भू राजस्व से संबंधित एक बड़ा बदलाव आपको देखने मिलता है। तो भू राजस्व के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। खासा इल्तुतमिश की जब बात की जाए तो इसके शासनकाल में इसका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो ये हमारे यहाँ पर इक्तादारी व्यवस्था की जब बात की जाए तो ये शुरू में चालू किया गया था। किसके द्वारा चालू किया गया था, तो ये बहमनी लोकेशन में आपको देख मिलता है। बहमनी की जब बात की जाए, इवन बहमनी के अलावा विजयनगर लोकेशन की जब बात की जाए तो शुरुआती दिनों में राजस्व के लिए ये लोग क्या करते थे, इसका इस्तेमाल करते थे, इसका इस्तेमाल ये लोग करते थे। लेकिन आगे चल करके क्या हुआ, ये हमारे दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत भी लागू हो गया। तो इक्तादारी प्रथा की जब बात की जाए, ठीक है, आगे की जब बात की जाए तो कहा जाता है कि हमारे यहाँ पर मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा चांदी के सिक्के के स्थान पे डैश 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 नाम के तांबे के सिक्के जारी किए गए। तांबे के सिक्के की जब बात की जाए तो तांबे के सिक्के हमें देखने को मिल जाते हैं। तांबे के सिक्के की जब बात की जाए तो तांबे के सिक्के हमारे यहाँ पर जारी किए गए। नाम दिया जाता है रूपक, रुपया, जित्तल या फिर टंका। यह दुनिया पित्तल दी, पित्तल की संकल्पना। चांदी के सिक्के हालांकि जारी किए गए। चांदी के सिक्कों की जब बात की जाए तो आप भी जानते हैं हमारे यहाँ पर चांदी के सिक्के चूंकि उस समय काफ़ी महंगे हुआ करते थे, तो उस दशा में क्या हो गया, तांबे के सिक्के आपके जारी किए गए। अगर इसकी बात की जाए तो ये किसके द्वारा, तो यह आपके मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा जारी किए गए, मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा जारी किए गए। नाम की जब बात की जाए तो इसे क्या नाम दिया गया, इसे नाम जित्तल दिया गया था। ठीक है, जित्तल की जब बात की जाए तो जित्तल इसे नाम दिया गया था। बेसिक अगर देखा जाए तो मोहम्मद बिन तुगलक का जो संदर्भ था आप भी जानते हैं, ये गयासुद्दीन, गयासुद्दीन की जब बात की जाए तो गयासुद्दीन तुगलक का यह पुत्र माना जाता है। और गयासुद्दीन तुगलक के पुत्र के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए तो आप कह सकते हो इसका जो मुख्य नाम था वह था उलूग खान। क्या नाम था, उलूग खान के रूप में जाना जाता था। ठीक है, तो उलूग खान की जब बात की जाए, उलूग खान या फिर जिसको हम लोग किसके रूप में जानते हैं, फखरुद्दीन जौना के रूप में जानते हैं, उसके परिप्रेक्ष्य में इसका नाम देख मिलता है। इसने दिल्ली सल्तनत पर शासन किया। और अगर इसकी बात की जाए मोहम्मद बिन तुगलक, तो इसका सबसे निगेटिव जो काम था वो यही था कि इसने क्या किया, इन्होंने जीतल के नाम से, ये तो जित्तल लिखा है लेकिन अगर इसकी बात की जाए तो इसने जीतल के नाम से ये क्या किया, चांदी की जगह पर तांबे का सिक्का चालू किया। और आप कह सकते हो कि जब चांदी की जगह पर तांबे के सिक्के चालू किए तो घरों में ही क्या हो गए, टकसाले बन गई। लोग क्या करने लगे, अपने घरों में जो तांबे के बर्तन होते थे, थरिया गिलासा, उस सबको पीट पीट के यहाँ पे क्या करने लगे, मुद्रा बना ले गए, तो इससे इसको काफ़ी नुकसान हुआ। बेसिक अगर देखा जाए तो इसके द्वारा एक काम और किया गया था, अपनी राजधानी का परिवर्तन। राजधानी परिवर्तन की जब बात की जाए तो आप भी जानते हैं दिल्ली से दौलताबाद, दिल्ली से दौलताबाद की जब बात की जाए तो दिल्ली से दौलताबाद और फिर दौलताबाद से दिल्ली, राजधानी परिवर्तन और ये जो कह सकते हो मानक आपकी मुद्रा चलाई गई, इस कारण से इसका नाम काफ़ी कह सकते हो कि बड़ा निगेटिव माना जाता है और ये आगे कंटिन्यू नहीं कर पाता है। खासा अगर देखा जाए तो एक नाम आपने सुना होगा मोहम्मद बिन तुगलक के संसद में इब्न बतूता। इब्न बतूता की जब बात की जाए तो इब्न बतूता क्या हुआ था, इसके शासनकाल में आया था इब्न बतूता। अगर इसकी बात की जाए तो इसका संदर्भ कहाँ से था, तो ये आप भी जानते हैं ये मोरक्को का संबंधित था। मोरक्को नाम के देश की जब बात की जाए तो वहाँ का रहने वाला एक मुस्लिम विद्वान होता है जो इसके शासनकाल में आपका आया था। तो मुस्लिम विद्वान के रूप में इसका नाम आपको देख मिलता है। खास करके अगर देखा जाए तो यह इसके शासनकाल में यहाँ पे आया था। तो इब्न बतूता के बारे में ध्यान रखिएगा, मोरक्को का रहने वाला, यह इसके शासनकाल में आया था मोहम्मद बिन तुगलक। तो मोहम्मद बिन को जब बात की जाए तो इसके दो तीन ऐसे पर्याय होते हैं जो काफ़ी निगेटिव होते हैं, जैसे चांदी की जगह पर यह इसने तांबे के सिक्के जारी किए और साथ ही साथ राजधानी दिल्ली से इसने दौलताबाद परिवर्तन किया। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। बाकी सारी संकल्पनाओं का एक ही आधार, एक ही मानक आप सबके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण। और उस मानक की जब बात की जाए तो उस मानक का आधार क्या, उस मानक का एक ही आधार है कि आपका ऑफर का महोत्सव चल रहा है, तो इस ऑफर के महोत्सव का आप विशेषता देख सकते हैं। यूपी का सुपर पैक है, यूपी का एसआई का कांस्टेबल पैक है, यूपी का जूनियर असिस्टेंट है, यूपी पुलिस का, जिनमें सब में क्या करना है, पांडे सर कोड आपको लगाना है, जिसके माध्यम से क्या होगा, आपको सुनिश्चित है कि आपको डिस्काउंट प्राप्त हो जाएगा। पांडे सर कोड कैसे लगाएंगे, तो सीधे शब्दों में आप वेबसाइट पे जाएंगे, testbook, testbook खोलेंगे, आप कहेंगे कि हमें कोर्स खरीदना है, कोर्स खरीदना है, कौन सा खरीदना है, मान लेते हैं हमने कहा कि पुलिस के एग्जाम को खरीदना है, या फिर हमें स्टेट जूनियर के परिप्रेक्ष्य क्या करना है, उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य क्या करना है, यूपी गवर्नमेंट का यूपी ट्रिपल एस सी पेट का कोर्स खरीदना है। अब पेट का कोर्स खरीदना है मतलब अब पेट तो खत्म हो गया, लेकिन फिर भी हम कह सकते हैं कि जैसे जूनियर असिस्टेंट का कोर्स खरीदना है तो उस दशा में क्या है, यहाँ पर ये कोर्स आपके अलग अलग संदर्भों में थे, तो अलग अलग संदर्भों को लेकर के आपको क्या करना है, इस कोड को आपको ले लेना है। अब चूंकि ये तो खत्म हो गया तो इसका तो कोई पर्याय होगा नहीं। बात की जाती है, मान लेते हैं कि हमने कोई दूसरा कोर्स खरीदने की बात की, तो कोई कोर्स दूसरा हम खरीदते हैं, जैसे हमने कहा कि हमें भैया एक दूसरा कोर्स चाहिए, खास करके जिसका संबंध क्या हो, जिसका संबंध हो यूपी के परिप्रेक्ष्य में। पुलिस एग्जाम में हम कहते हैं यूपी पुलिस कांस्टेबल के लेते हैं। अब इसको हम खरीदने की कोशिश करते हैं तो हम जाएंगे, एक्सप्लोर करेंगे, और एक्सप्लोर करेंगे तो सीधे क्या हो जाएगा, आपके सामने ये पूरी व्यवस्था, पूरी संकल्पना सामने आ जाएगी। तो उसमें क्या करना है, उसको करना क्या है कि यहाँ पे आपको कोड लगाना है, जिसको हम बार बार बताते हैं। ऑलरेडी यहाँ पे कोड होता है, उसको हटा देना है, उसकी जगह पे क्या करना है, अप्लाई कूपन में जाना है। जैसे देख सकते हैं यहाँ पे कोड लगा है, इससे कोई मतलब नहीं होता है, छूट नहीं मिलती है। तो छूट लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस पांडे सर कोड को जैसे ही लगाएंगे, देख सकते हैं आपने जैसे इस कोड को लगाया छप्पन रुपए की तुरंत सेविंग हो गई। तो सीधे शब्दों में आप कह सकते हो कि आपका एक विशेष बचत हो जाएगा। आप इस कोड को किसी भी कोर्स में लगा सकते हैं, ऐसा नहीं है कि केवल यूपी पुलिस में ही लगाएं, आप किसी भी कोर्स में लगाएंगे, यूपी पुलिस जूनियर असिस्टेंट या फिर आईएएस की भी परीक्षा में, मतलब testbook के संबंध में कोई भी कोर्स होगा उसमें आप अगर इस कोड को लगाते हैं तो उस दशा में आपको सुनिश्चित डिस्काउंट प्राप्त होगा। ठीक है, चलेगा। तो आज की संकल्पना को हम यहीं समाप्त करते हैं। पुनः आप सबसे मुलाकात होगी कब? रात के नौ बजे की क्लास में। तो रात के नौ बजे की क्लास में कुछ और नई चीज़ों को जानेंगे, समझेंगे। आज के विषय बिंदु को यहीं समाप्त करते हुए thank you, all the best, bye bye, take care. आप सबका दिन बहुत बहुत शुभ हो। धन्यवाद।